नमस्कार, मैं हूं ज्योतिष कुमार। हमारे TIGGA चैनल में आप सबका स्वागत है। चलिए सवाल करके देखते हैं, पूरा वीडियो को देखिए। ये सवाल है, देख लीजिए, जीरो दशमलव five eight four zero hectare में कितना काठा होगा और एक काठा जमीन कितना बड़ा होता है, इसको जानेंगे। पूरा वीडियो को देखिए। ये जीरो दशमलव फाइव एट फोर जीरो को पहले वर्ग मीटर में बदल लीजिए। इसको वर्ग मीटर में जानने के लिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार से गुणा कर दीजिए, बराबर ये पाँच हजार आठ सौ चालीस वर्ग मीटर का प्लाट होगा। इतना हेक्टेयर वर्ग मीटर इतने का। और ये कितना बिस्वा, यूपी के बिस्वा से भी जान लीजिए। एक बिस्वा, एक बिस्वा बराबर 125 वर्ग मीटर होता है, वर्ग मीटर। अब ये इतना हेक्टेयर जब है, 5840 वर्ग मीटर का जो ये हेक्टेयर है, ये कितना बिस्वा होगा इसको जानने के लिए 125 से भाग कर दीजिए इसको वर्ग मीटर को, ये वर्ग मीटर से बराबर ये छियालीस दशमलव सात दो बिस्वा होगा। इस तरह से आसानी से जान सकते हैं, इजी तरीका से। और कितना काठा इसे जानने के लिए एक काठा को पहले जान लीजिए। काठा को तो जानते हैं, एक काठा बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच को भी लिख लीजिए, दो पाँच वर्ग फीट होता है। इसका उपयोग पटना, आगरा, बरोच क्षेत्रों में होता है। कई क्षेत्रों में स्टैंडर्ड काठा है ये। इससे जो है बीघा निकलता है वो स्टैंडर्ड है, उसका उपयोग कई क्षेत्रों में होता है, जो बता रहा हूँ नाम, पटना, आगरा, बरोच आदि क्षेत्रों में। इसके बराबर जीरो दशमलव zero one two six hectare होता है। इसको नोट कर लीजिए। अब हमको डायरेक्ट जो है हेक्टेयर को काठा में बदल लीजिए। जीरो दशमलव five eight four zero hectare है, इतना हेक्टेयर है, इसको जीरो दशमलव जीरो वन टू सिक्स से भाग कर दीजिए तो स्पष्ट छियालीस दशमलव तीन चार तीन चार काठा होगा इतना। इस प्रकार से आसानी से जान सकते हैं। और एक काठा कितना बड़ा प्लाट होता है इसको जानने के लिए लिख लीजिए, एक काठा बराबर तेरह सौ इकसठ जान रहे हैं, ये तो इतना बड़ा प्लाट होगा।
एक काठा का देख लीजिए, तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट का प्लाट। एक काठा लिख लीजिए यहाँ पर, एक काठा ये पचास फीट लंबाई, इस भुजा का लंबाई और सत्ताईस दशमलव दो दो पाँच फीट चौड़ाई होगा इतना। अब पचास गुणे सत्ताईस कर दीजिए, दो दो पाँच भी कर दीजिए तो बराबर तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फीट होगा। ये है एक काठा का प्लॉट। ये इस तरह से आसानी से जान सकते हैं। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।